दोस्तों नमस्कार, Profit Guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक और बेहतरीन बोनस वाला स्टॉक जिसका एक्स रेट रिकॉर्ड डेट अब सामने तो आ गया है लेकिन पास भी आ चुका है। इसके बारे में हमने पहले भी आप लोगों को अपडेट किया था। इसमें आप लोगों को दोस्तों क्या मिलेगा, इसमें मिलेगा दोस्तों टू टू वन का बोनस। मतलब आप लोगों के पास कंपनी का अगर एक शेयर है तो उस पर दो शेयर आपको बोनस मिलने वाले हैं। टोटल मिला के हो जाएंगे तीन बोनस शेयर। देखिए मैं तो आपको फंडामेंटल कंडीशन खाली बता दूंगा, टेक्निकल और जो इन्वेस्टमेंट करने का प्लान वो तो आपको बनाना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना यह आप लोगों के ऊपर है, क्योंकि मेरा कोई रिकमेंड नहीं है। मैं खाली अपडेट देने का काम आप लोगों को करता हूं, जिससे आप लोगों तक फटाफट नॉलेज पहुंच सके और उस नॉलेज को आप अच्छी तरीके से गेन कर सको। ठीक है, तो चलिए चलते हैं फटाफट से जानते हैं उस स्टॉक को, उसकी फंडामेंटल कंडीशन को। और उसी के साथ साथ मैं यही बोलूँगा, आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को विजिट नहीं किया है तो फटाफट से विजिट कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, तो चलिए चलते हैं फटाक से हम उस स्टॉक की फंडामेंटल कंडीशन को जानने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आपको एनएसई और बीएसई दोनों एक्सचेंज पे ये कंपनी लिस्टेड मिलेगी। कंपनी का मार्केट कैप है दोस्तों 2328 करोड़ का। ठीक है, 2328 करोड़, ये बहुत बड़ा नंबर होता है। ठीक है, अभी तो देखिए कंपनी ग्रोथ में, तो आगे हो सकता है कि कंपनी का मार्केट कैप है ना वो और बढ़ सकता है। ठीक है, पी अर्निंग रेशियो देखेंगे 41.7, मतलब एक रेंज में है और एक सस्ता है। Return on employ 16.5%, return on equity 13.9%, बहुत अच्छा। ठीक है, बुक वैल्यू अगर देखेंगे 286 रुपीज़ का। ठीक है, करेंट मार्केट प्राइस साथ में बावन बिक का है, बावन बिक का लो, और फेस वैल्यू दस रुपये पर शेयर के हिसाब से। मतलब देखा जाए तो यहाँ से कंपनी का जो फंडामेंटल कंडीशन है उसकी शुरुआत तो काफ़ी अच्छी होते देखने को हमें मिल रही है। साथ में टेक्निकल नॉलेज, टेक्निकल नॉलेज की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, एक ईयर का चार्ट है आप लोगों के साथ में सामने। ठीक है, उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो ये जो येलो रहे, ठीक है, वो है फिफ्टी डी एम ए और जो टू, टू हंड्रेड डी एम ए का ब्लैक रो है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जैसे ही इसने दोस्तों फिफ्टी डी एम ए का लेवल टेस्ट किया, उसके बाद इसने एक रिवर्सल पैटर्न बना लिया। मतलब दोस्तों ये जैसे ही ये अठारह सौ रुपये का लेवल ब्रेक करेगा, ठीक है, जिस जो इसका एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन लेवल है, तो इसमें एक अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। खैर ये तो एक टेक्निकल नॉलेज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ठीक है, ये छोटे समय के लिए है, लेकिन आपको तो लॉन्ग टर्म के लिए रिसर्च करना है। ठीक है, छोटे समय के लिए ये नहीं है कि कल ही जाइए और बाय कर लीजिए आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। इसमें भी आपको नॉलेज अर्न करना पड़ेगा तभी आपको मोमेंटम मिलेगा। ठीक है, अब चलिए कंपनी के अंदर कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव क्वालिटी जान लेते हैं। लाइक सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ कंपनी का ऑलमोस्ट डेट फ्री होना। ठीक है, कंपनी का एक्सपेक्टेशन है कि मेरा quarter first, quarter second, quarter third और क्वार्टर फोर्थ का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आने वाला है। ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग देखने को भी मिल रहा है। ठीक है, और कंपनी का जो डिलीवर गुड प्रॉफिट ग्रोथ है लास्ट फाइव ईयर का, वो भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। ठीक है, उसी के साथ साथ नेगेटिव क्वालिटी की मैं बात करता हूँ तो कंपनी दोस्तों एक रिस्पेक्ट करने वाला प्रॉफिट निकालती है, लेकिन डिविडेंड का पे आउट नहीं देती है, तो SHARE HOLDER को ये मज़ा नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद अगर देखिए तो company has a low return on equity, मतलब लास्ट तीन साल में इक्विटी का जो परफॉर्मेंस कम देखने को मिल रहा है। तो ऐसा कुछ नेगेटिव, ऐसा कुछ पॉजिटिव क्वालिटी हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूँ, क्वार्टरली रिजल्ट पर अगर आप फोकस करोगे, ठीक है, तो सितंबर टू सितंबर हम कंपेयर करते हैं, ठीक है। सितंबर उन्नीस में देखिए छियानवे करोड़ की सेल्स थी। सितंबर 20 में यहाँ पर पेंडेमिक के बाद रिकवरी हो रही थी जब 123 करोड़ की सेल्स, और सितंबर 21 मतलब 208 करोड़ की सेल्स, मतलब छियानवे करोड़ की सेल्स दोस्तों 208 करोड़ पे पहुंच चुकी है। मतलब आपको पता है कि यहाँ से मार्केट रिकवर हो रहा है। आप फर्स्ट वेव की बात करो या सेकंड वेव की बात करो, मोमेंटम हमें देखने को अच्छा मिल रहा है। उसी के साथ साथ प्रॉफिट की भी अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए यहाँ पर प्रॉफिट निकालने में ना थोड़ा खर्चा बड़ा है। क्यों? क्योंकि पेंडेमिक के बाद दोस्तों मार्केट कैप्चर करना बहुत मुश्किल हो गया है सभी के लिए। जिन्होंने पहले से मार्केट बना के रखा है वहाँ तक माल पहुँचाने के लिए भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पैसा खर्च करना पड़ रहा है, ठीक है, अगर अदर क्वार्टर से कंपेयर करें तो, तो जिसके लिए प्रॉफिट है ना थोड़ा कम आया है, खर्चा बढ़ के आया है। अब यही अगर मान लीजिए प्रॉफिट आगे बढ़ के आएगा, खर्चा कम होगा, तो डेफिनेटली दोस्तों हमें अच्छा खासा मोमेंटम देखने को फिर मिलेगा। इस बात को थोड़ा ध्यान में रखिएगा। सालाना तौर पे अगर हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, तो लाइक 2017 से मैं कंपेयर करूंगा क्योंकि इस बीच कुछ परफॉर्मेंस सही ढंग से देखने को नहीं मिल रहा है। 17 की अगर मैं बात करता हूं, पूरे साल भर में 241 करोड़ की सेल्स थी और वही दोस्तों परफॉर्मेंस आज 518 करोड़ में बदल चुका है। मतलब दोस्तों पाँच साल के अंदर अंदर सीधा जो सेल्स ग्रोथ है वो डबल होते देखने को मिला है। प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर 16 करोड़ का प्रॉफिट था, वही प्रॉफिट दोस्तों 44 करोड़ पे आके खड़ा हो चुका है। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है, ठीक है, 10 साल पहले 38% था, लेकिन अभी करो-, करेंट में 58% हो चुका है। तो आप खुद ही समझ सकते हो सेल्स ग्रोथ बढ़ेगा तो डेफिनेटली कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बढ़ेगा। 10 साल पहले कितना था, मात्र सैंतीस परसेंट, लेकिन अभी देखिए एक सौ उनतीस परसेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। स्टॉक का परफॉर्मेंस एक साल के अंदर अंदर एक सौ तिहत्तर परसेंट तक का रिटर्न, ठीक है, मोमेंटम इसी प्रकार से देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो। प्रमोटर्स की अगर मैं बात करता हूँ, प्रमोटर्स कंटिन्यूसली अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं। जून क्वार्टर पे यहाँ पर अगर देखें तो अच्छा है। एफ आई आई की अगर मैं बात करता हूँ, एफ आई आई में स्टेक कम किया है, डी आई आई भी अच्छा फोकस करते हैं, पब्लिक के बीच में अच्छा खासा हमें इसमें फोकस देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मतलब देखा जाए F I I, D I I, promoters सभी जन दोस्तों अच्छी तरीके से अपना स्टेक को होल्ड कर रहे हैं। तो ये तो हो गई फंडामेंटल कंडीशन। यहाँ पर आपको कैसे लगी ये आप नीचे कमेंट में बता सकते हो। आपको स्ट्रॉन्ग लगी है तो आप खुद अपना टेक्निकल रीज़न जो भी है उसको फाइंड करके अपना जो भी इन्वेस्टमेंट का प्लान है, हाँ ना जो भी है, वो आप उसको क्लियर कर सकते हो, ठीक है। देखिए सबसे बड़ी बात ये नहीं है कि बड़ा डिविडेंड मिल रहा है तो आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट कर दो, बड़ा बोनस मिल रहा है तो आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट कर दो। उसका वैल्यू क्या है, कंपनी किस प्रकार से हर क्वार्टर्स में अपना परफॉर्मेंस दे रही है, हर साल अपना परफॉर्मेंस दे रही है। ऐसा नहीं है दोस्तों एक साल कंपनी ने अच्छा सेल्स कर दिया, दूसरे साल वो सेल्स ग्रोथ गिर गया, ठीक है, तीसरे साल फिर बढ़ गया, फिर चौथे साल गिर गया। ऐसे में क्या होता है, ऐसे में यही पता चलता है कि कंपनी जो अपना प्रोडक्ट है, ठीक है, वो एक साल के बीच में अच्छा निकाल रही है, मतलब दोस्तों उसी प्रोडक्ट को लंबे समय तक नहीं पूरा पा रही है, जब भी उसका जो मार्केट है वो गिर रहा है, क्योंकि कंपटीशन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, ये भी आप लोगों को पता है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ सीधे स्टॉक के आज के परफॉर्मेंस के ऊपर और बोनस के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों लगभग आज स्टॉक में डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली। सत्रह सौ पचास रुपये पर स्टॉक क्या हुआ है, क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था सत्रह सौ पैंतालीस, स्टॉक ओपन होता है सत्रह सौ अट्ठासी, मतलब काफ़ी अच्छा गैप ऑफ ओपनिंग लेता है। हाई लगाता है अठारह सौ पाँच रुपये और लो लगाता है सत्रह सौ तीस रुपये का, मतलब गिरावट भी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ वॉल्यूम की कंडीशन, करीबन उनतीस हज़ार क्वान्टिटी ही यहाँ पर फोकस कर रही है, मतलब कम ट्रेडर्स कम इन्वेस्टर इस पर फोकस करते हैं। साथ में बावन बिक का हाई डेट देखिए, साथ में बावन बिक का लोअर डेट देख के चलिए। और इस गिरावट का देखते हैं, इस बोनस का अपडेट किस प्रकार से देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो डिलीवरी पैटर्न तो काफ़ी ज़्यादा है, मतलब जो बोनस के पीछे जो है ट्रेडर्स काफ़ी ज़्यादा भाग रहे हैं। क्वांटिटी की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो सत्रह हज़ार एक सौ छब्बीस क्वान्टिटी देखने को मिल रही है। साथ में कंपनी इन्फॉर्मेशन की बात करता हूँ तो सबसे पहले मैं दिखाता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न, वो तो आपने देख क्या है, क्या प्रमोटर्स ने अपना स्टेक प्लेज रखा है, तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, ये तो हमारे लिए बहुत अच्छा अपडेट है। उसी के साथ आप देखेंगे तो कंपनी ने जब अपना बाईस अक्टूबर के दिन रिजल्ट अपडेट किया था, जब इन्होंने बोनस का अनाउंसमेंट कर दिया था, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ तो बोनस का अपडेट देने के बाद रिकॉर्ड डेट आ चुका था दोस्तों 16 नवंबर के दिन, ठीक है, 16 नवंबर के दिन रिकॉर्ड डेट आ चुका था। अब वही रिकॉर्ड डेट दोस्तों पास में आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो। बात है 2 दिसंबर, ये है एक्स रिकॉर्ड डेट, ठीक है, मतलब एक तारीख तक आप लोगों को स्टॉक को खरीदना है, ये मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है। तभी दब तभी जाके आप दोस्तों टू टू वन रेशो के बोनस के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। मतलब आपके पास अगर कंपनी के एक शेयर है तो दो SHARE BONUS मिलेंगे, आपके पास दस शेयर है तो आपको बीस मिलेंगे, टोटल मिला के हो जाएंगे तीस शेयर, जिनका दोस्तों फ्यूचर में ही हमें परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम दोस्तों बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं अपोलो पाइप्स लिमिटेड की, ठीक है। तो आपको तो पता ही है कि ये कंपनी का परफॉर्मेंस मार्केट में किस प्रकार से देखने को मिलता है और किस इंडस्ट्री में ये वर्क करती है, ठीक है। चलिए रिटर्न भी देख लेते हैं इसका क्या है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो अपोलो पाइप्स का अगर आज का परफॉर्मेंस हम देखें तो इस प्रकार से चार्ट बना हुआ है। लास्ट पाँच दिन में भी स्टॉक में गिरावट काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। एक महीने की बात करता हूँ तो पाँच परसेंट का परफॉर्मेंस है, छः महीने में साठ परसेंट का, लास्ट एक साल में एक सौ अड़सठ परसेंट का स्टॉक में मोमेंटम हुआ है। लास्ट पाँच साल में दोस्तों लगभग ऑलमोस्ट चार सौ परसेंट मान चुक सकते हो। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखिए तो कंपनी दोस्तों मार्केट में दो हज़ार उन्नीस से आई है और जब से अभी तक SHARE HOLDER को तीन सौ नब्बे परसेंट का रिटर्न देके खड़े हुई है। तो ज़रूर आप अपोलो पाइप्स को अपने फोकस में रख सकते हो, ठीक है, अपने स्टडी फोकस में रख सकते हो, अपनी वॉच लिस्ट में रख के चल सकते हो। क्योंकि देखिए अगर आपने इसमें रिसर्च कर लिया, इंपॉर्टेंट चीज़ों को नोट कर लिया, उसके हिसाब से ही आपको मोमेंटम दिख रहा है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ दिख रही है, तो डेफिनेटली आपका जो भी डिसीजन है उसको फटाक से क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और उससे पहले अगर जल्दी क्लियर हो जाता है तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करते भी हो तो बोनस के लिए एलिजिबल हो जाओगे, और अगर बाद में भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन सोच के समझ के ही करिएगा, ये कोई रिकमेंडेड नहीं है, खाली अपडेट देने का हमारा काम है। आप रिसर्च तो आप लोगों को भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए अपडेट, ये था एक नया बोनस स्टॉक जो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।